गाइस, मैं हूं Lingam Harish और आपका स्वागत है the true investor YouTube channel. So guys, आज हम बात करने वाले हैं Candlestick chart pattern के बारे में। ये candlestick chart pattern से हमको बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन मिलता है मार्केट में। ये कैंडल्स जो है ये हमको ये बताता है कि मार्केट ऊपर जाएगा या फिर नीचे आएगा, कब मार्केट ऊपर जाएगा कब मार्केट नीचे आएगा, ये हमको इंडिकेट करता है। ये एक तरह का इंडिकेटर है। चार्ट जो है, Chart Pattern में हमको सबसे इम्पोर्टेंट ये चीज़ है कि कौन सा कैंडल किस तरह का मतलब सिग्नल दे रहा है कि अभी क्या होने वाला है। एक एक कैंडल एक एक सिग्नल देता है, ठीक है। तो अगर अब देखा जाए तो एक कैंडल कुछ और कहता है, एक कैंडल कुछ और। तो कैंडल सिर्फ बनता है, ऐसे बनता है, बट इसके पीछे का जो है सिग्नल ये एक आपसे बात करता है, ठीक है। ये कैंडल्स जो है आपसे बात करता है कि ये होने वाला है, ये होने वाला है, ये वो होने वाला है, क्या क्या होने वाला है, ये आपको कैंडल बताता है, ठीक है। तो हम आज डिस्कस करने वाले हैं hammer candle, inverted hammer, bullish engulfing, hanging man, shooting star, bearish engulfing, ये सब हम देखने वाले हैं, ठीक है। सो, इसके जो Candlestick chart pattern जो इसके हेल्प से क्या होता है, we can predict the bullish trend and bearish trend within second, ठीक है। सेकेंड्स में जो है हमको ये पता चल जाता है कि मार्केट ऊपर जा सकता है या फिर मार्केट नीचे गिर सकता है, ठीक है, ये होता है, ठीक है। Then उसके बाद एवरी टाइम ये प्रेडिक्शन जो है एग्जैक्ट नहीं हो सकता, ठीक है। अब ऐसा थोड़ी होता है, भगवान थोड़ी एक कैंडल जो हर बार जो है हंड्रेड परसेंट करेक्ट ही बताएगा, ठीक है। Then उसके बाद most of time we can predict the market up trend और डाउन ट्रेंड करेक्टली, ठीक है। जो बहुत टाइम तक जो है बहुत ऐसे ऐसे जो है, अगर आप समझ लीजिए दस बार प्रेडिक्ट कर रहे हो तो उसमें से हो सकता है छः से सात बार आपको जो है ये करेक्ट बता दे, ठीक है। तीन बार चार बार गलत बता भी दिया तो छः से सात बार सही बताया तो इतने में ही आप पैसा अच्छे से कमा सकते हो, ठीक है। सो then इसके बाद अब आप स्टार्ट करते हैं एक एक करके। तो सबसे पहले हम हैमर और इन्वर्टेड हैमर को देखते हैं, ठीक है। हैमर मतलब हथौड़ा होता है, ठीक है, ये हथौड़ा है, ठीक है। इन्वर्टेड हैमर मतलब हैमर को उल्टा कर दो तो वही है, हथौड़ा ही है, बट इसको इसमें डंडी को नीचे कर दो, पूंछ को नीचे कर दो, बॉडी को ऊपर कर दो, इसको बोलते हैं हैमर कैंडल, ठीक है। Then ये जो है इसको बैठाया है तो इसको इन्वर्टेड हैमर कहा जाता है, ठीक है। तो ये इसके जो सिग्नल ये क्या करता है, ये बुलिश सिग्नल देते हैं। बुलिश सिग्नल यानी कि मार्केट बढ़ने का सिग्नल देते हैं, ठीक है। अभी मार्केट गिर रहा है तो यहाँ पर कुछ ऐसा सिग्नल देगा कि यहाँ से अब मार्केट बढ़ेगा करके ये सिग्नल्स देते हैं, ठीक है। तो ये कैसे होता है, अब आगे इसके कंडीशंस देखते हैं, ठीक है। ये फर्स्ट है कि मार्केट जो है डाउन ट्रेंड में होना चाहिए दोनों में, ठीक है।
हैमर और इन्वर्टेड हैमर में मार्केट जो है पहले डाउन ट्रेंड में चलते रहना चाहिए, ठीक है। अभी तक जो है वो पॉजिटिव नहीं आया, ठीक है। अगर मार्केट गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, तो तब गिर रहा है तो यहाँ पर सिग्नल देगा, तब क्या होता है यहाँ से प्राइस बढ़ेगा, ठीक है। तो ये वहीं यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ पर देख रहे हो, तो यहाँ पर मार्केट पहले डाउन ट्रेंड में है, ठीक। इसके बाद जो है यहाँ पर आ, हैमर कैंडल दिखाया, देन उसके बाद प्राइस बढ़ गया, देख रहे हो, आपके लिए जूम कर दिए देखें तो यहाँ पर जो है हैमर कैंडल रेड में बना है, ठीक है, या फिर रेड, रेड है, ठीक है। तो यहाँ पर भी देख लीजिए, यहाँ पर ग्रीन कैंडल में बना, ये इन्वर्टेड हैमर है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, मार्केट जो है ऊपर खुला, सॉरी मार्केट जो है यहाँ पर ओपन हुआ, ठीक है, देन उसके बाद मार्केट इतना गया, ठीक है, देन उसके बाद फिर नीचे आया, ठीक, इसके बाद यहाँ पर कैंडल बना, ये हो सकता है ऐसा, ठीक है, या फिर ऐसा भी हो सकता है मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, यहाँ ऊपर गया, देन उसके बाद फिर नीचे आया, फिर यहाँ पर सेटल डाउन हो गया, ठीक। तो ऐसा होता है मार्केट। इधर भी देखिए आप, पहले हो सकता है मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, देन उसके बाद नीचे आया, देन उसके बाद ऊपर गया, यहाँ पर क्लोज हुआ, ठीक, ऐसा होता है तो बहुत बढ़िया, ठीक है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि मार्केट ऊपर ओपन हुआ, देन उसके बाद नीचे आया, देन उसके बाद क्लोज यहाँ पर हुआ, तो ऐसा होता है, ठीक है। आप समझ गए। इसका फर्स्ट कंडीशन क्या है कि मार्केट जो है डाउन ट्रेंड में होना चाहिए, ठीक है, तभी इसको जो है हैमर या फिर इन्वर्टेड हैमर इसको कहा जाता है, ठीक। देन उसके बाद सेकंड कंडीशन ये है कि जो ऊपर का जो है विक है, विक वो हो छोटा सा या फिर नहीं हो, ठीक है। अगर होगा तो जो है छोटा सा होना चाहिए। ये बॉडी है, ठीक है, बॉडी है, उसके बाद ऊपर का छोटा सा होना चाहिए या फिर नहीं भी होना चाहिए, ठीक है, ये बड़ा होना चाहिए। इस बॉडी से जो है दुगुना या फिर तिगुना होना चाहिए ये वाला विक, ठीक है। इसका भी सेम है, सिर्फ ये उल्टा वाला है, ये दूसरे तीन गुना बड़ा होना चाहिए इस बॉडी से, ठीक है। देन उसके बाद देखते हैं ये एक हैमर जो है रेड या फिर ग्रीन दोनों हो सकते हैं, ठीक है। अगर ये ग्रीन हो तो और बेहतरीन है, क्योंकि ये बुलिश सिग्नल दे रहा है। बुलिश मतलब मार्केट बढ़ने वाला है, तो ये ग्रीन जो सिग्नल होता है ये हमेशा बुलिश सिग्नल देता है, तो अच्छा और अच्छा होगा, ठीक है। बुलिश सिग्नल देगा तो और अच्छा होगा, ठीक है। ये भी सेम है, ठीक है। देन इसके बाद कंडीशन फोर ये है कि कैंडल के बाद जो बनता है ये मार्केट जो है यहाँ पर क्लोज हो रहा है, ठीक है, ठीक, यहाँ पर क्लोज हो रहा है। इस क्लोज होने के ऊपर में यहाँ पर फिर से जो नया कैंडल बने वो ऊपर बने, ठीक है। देखिए आप यहाँ पर देख रहे हो मार्केट यहाँ पर क्लोज हुआ, देन यहाँ पर जो है ना इसके ऊपर बनना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि यहाँ पर जो है क्लोज हो गया, ठीक है, उसके बाद इधर नीचे बने, अगर नीचे बनेगा तो इसको जो है हम बुलिश जो है हैमर नहीं कहा जाता, हैमर या फिर इसको इन्वर्टेड हैमर नहीं कहा जाता। अगर यहाँ पर यहाँ पर बन गए, ऊपर बना, वही ऊपर के बनने के बजाय नीचे बनता तो इसको इन्वर्टेड हैमर या फिर इसको भी हैमर नहीं कहा जाता, ठीक है। अब ये कैंडल बन गया मतलब इसको पहले बन गया मतलब अब ये नहीं कि ये बनते तक हमको डिसीजन नहीं ले सकते कि ये हैमर कैंडल बना या फिर नहीं, ठीक है। ये कैंडल बन जाए उसके बाद ये वाला पूरा कैंडल बनने के बाद ये वाला कैंडल पे जो है हमको ट्रेड लेना चाहिए, ठीक है, ट्रेडिंग लेना चाहिए, ठीक। अब ये हैमर और इन्वर्टेड हैमर तो आपने अच्छे से समझ लिया, ठीक है। देन इसके बाद अब हम देखेंगे hanging man and shooting star. Hanging man मतलब क्या होता है, वो जो जीसस होते हैं इनसे हैंगिंग होते हैं, तो वो उसी के बेस पे जो है इसको हैंगिंग मैन और शूटिंग स्टार, ये दूसरा वाला है। अब हम इसको देखते हैं, ठीक है। हैंगिंग मैन और शूटिंग स्टार जो है ना, इसमें कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ये बियरिश सिग्नल देता है, ठीक है, बियरिश सिग्नल देता है, बट ये हैमर की तरह ही दिखता है, ठीक है। और ये शूटिंग स्टार जो है ये बियरिश सिग्नल देता है, बट ये इन्वर्टेड हैमर के तरह ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए ये क्या है, हैंगिंग मैन, ठीक है। यहाँ पर देख रहे हो ये अप ट्रेंड होना चाहिए पहले से, ठीक है, मार्केट अप ट्रेंड होना चाहिए। सबसे पहले हैमर में क्या हो रहा था, पहले डाउन ट्रेंड होना चाहिए था, ठीक है, डाउन ट्रेंड हो उसके बाद जो है मार्केट ऊपर जाना चाहिए था, ठीक है। अब यानी कि डाउन ट्रेंड पहले से रहेगा तो सिग्नल देने के बाद ऊपर जाएगा मार्केट, ठीक है। बट यहाँ पर क्या होता है, हैंगिंग मैन में क्या होता है, पहले ग्रीन सॉरी बुलिश सिग्नल रहता है, बुलिश ट्रेंड यानी कि अप ट्रेंड रहता है, पहले अप ट्रेंड रहता है, ठीक है। अप ट्रेंड रहने के बाद जो है ना ऊपर में जाने के बाद यहाँ पर हैमर जैसे स्ट्रक्चर बनाता है, इसको हैंगिंग मैन कहा जाता है, क्योंकि ये ऊपर जाने के बाद अप ट्रेंड में बनता है तो इसको हैंगिंग मैन कैंडल कहा जाता है। अगर वही ये डाउन ट्रेंड में बनता तो इसको बोलते हैं हैमर, ठीक है। तो आप समझ गए ना, अच्छी बात है। तो यहाँ पर भी यही है सेम, ये भी सेम है। ये हैमर देखिए, ये हैमर है, ठीक है। यहाँ पर क्या डाउन ट्रेंड है हैमर में, लेकिन यहाँ पर क्या अप ट्रेंड है, ठीक है। सो इसके बाद कंडीशंस देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर भी सेम है कि वीक छोटा सा हो या फिर ना हो तो अच्छा है, ठीक है। ये बॉडी ये छोटा होना चाहिए, वीक बड़ा होना चाहिए, ये पर भी सेम वही है जो पहले देखे हैं, ठीक है। देन इसके बाद भी ये ग्रीन या फिर रेड दोनों हो सकते हैं, ठीक है। देन इसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं कि कंडीशन फोर ये कह रहा है कि हैंगिंग मैन बनने के बाद नेक्स्ट कैंडल जो है नीचे बनना चाहिए, ठीक है। पहले क्या हो रहा था, वो बुलिश सिग्नल के वजह से क्या हो रहा था, यहाँ पर बनने के बाद जो है ऊपर बन रहा था वो बुलिश सिग्नल में, ठीक है। बट यहाँ पर क्या होता है, ये कैंडल बनने के बाद ऊपर नहीं बल्कि नीचे बनना चाहिए या, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हैंगिंग मैन या फिर शूटिंग स्टार, ठीक है। तो उसका रिस्पेक्टिवली देख लीजिए, यहाँ पर तो हैंगिंग मैन मतलब ऊपर बॉडी नीचे विक, शूटिंग स्टार मतलब ऊपर विक नीचे बॉडी, ठीक है। और हैमर भी सेम है, ये भी हैमर ही है, समझ लीजिए सेम है, ये भी जो है हाँ इन्वर्टेड हैमर, ठीक है। तो इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, बट डिफरेंस ये है कि ये अप ट्रेंड में बन रहा है और ये डाउन ट्रेंड में बन रहा है, ठीक है। हैमर जो है नीचे, सॉरी ये हैंगिंग मैन जो है अप ट्रेंड में बनता है, हैमर डाउन ट्रेंड में बनता है, ठीक है। बाकी सब जो है एक बियरिश सिग्नल देता है, एक बुलिश सिग्नल देता है, इसमें यही डिफरेंस है, ठीक है। देन उसके बाद bullish engulfing and bearish engulfing. अब देखिए बुलिश एंगल्फिंग यहाँ पर देखिए, जब कोई रेड कैंडल बनता है तो इसको पूरी तरीके से खा जाए वो ग्रीन कैंडल बने, ठीक है। तो अब देख लीजिए यहाँ पर रेड कैंडल बना, ठीक है, रेड कैंडल एक बन गया। देन उसके बाद जो है ना नेक्स्ट बनने वाला जो है वो ग्रीन कैंडल होना चाहिए और उस को पूरी तरीके से निकल जाए, एंगल्फ करे। देखिए यहाँ से यहाँ तक है रेड वाला, इसमें जो है ग्रीन कैंडल इसको एंगल्फ कर लिया, इसको पूरी तरीके से खा गया, ठीक है। इसको बोलते हैं बुलिश एंगल्फिंग। और बियरिश एंगल्फिंग में क्या होता है, पहले ग्रीन कैंडल बनना चाहिए, उसके बाद जो है रेड कैंडल बनना चाहिए, उस कैंडल को खाने वाला टोटली, ठीक है। अब ऐसा बन गया मतलब ये बियरिश एंगल्फिंग है, ठीक है। मतलब इसको यहाँ पर बन रहा है रेड कैंडल, उसके बाद जो है नीचे तक आके ये क्लोज हो रहा है, ठीक है। अब समझ गए, बहुत बढ़िया, ठीक। यहाँ पर ये देख लीजिए, तो जब ये मार्केट पॉजिटिव गिर रहा था, ठीक है, तो यहाँ पर जो है ना वो बड़ा सा ग्रीन कैंडल बना यहाँ, इसके बाद जो है ये ऊपर बनना चाहिए, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि ये ग्रीन कैंडल इतना बड़ा बन गया उसके बाद फिर से यहाँ पर नीचे कैंडल बन गया, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये ग्रीन, ग्रीन वाला बुलिश एंगल्फिंग बन गया तो उसके बाद जो है ऊपर कैंडल बनना चाहिए, ठीक है। ये यहीं पर बियरिश एंगल्फिंग का दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप यही दिखा रहा है कि ये ओपन ऊपर हो रहा है, क्लोज नीचे हो रहा है। अगर ये उल्टा होता तो पहले आ, रेड वाला रहता, उसके बाद नीचे ग्रीन वाला रहता, तो ये यहाँ पर ओपन होके यहाँ पर क्लोज होता, ठीक है। तो ये वही दिखाया गया। देन इसके बाद हम देखते हैं doji candlestick chart pattern. Doji candlestick में क्या होता है, इसमें अलग अलग तरीके से कैंडल्स, डोजी कैंडल्स होते हैं, तो आपको देखना है, ठीक है। देखिए इसको कॉमन डोजी कहा जाता है, ठीक है। ये कॉमन सी आता है, ऐसा ऐसा रहता है, ठीक है। ऊपर नीचे छोटा, ये छोटा सा रहता है, ये कॉमन डोजी है, ठीक है। ये जो है ट्रेंड रिवर्स का जो सिग्नल देता है। अगर मार्केट बढ़ रहा है तो यहाँ पर अगर ये डोजी बन गया तो इसका मतलब है मार्केट अब गिरेगा। अगर यहाँ पर मार्केट पहले से गिर रहा था तो यहाँ पर अगर ये can, doji candle बना या मतलब यहाँ से मार्केट बढ़ेगा, ठीक है। देन इसके बाद जो है दिख रहा है long legged doji. Long legged doji मतलब ये बड़ा बड़े बड़े पैर होते हैं, ठीक है। ये जो है इसी के तरह होता है। इसका मतलब ये है कि मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, देन इसके बाद जो है नीचे आया, देन उसके बाद जो है फिर से ऊपर गया, फिर उसके बाद यहाँ से आके फिर यहीं पर क्लोज हो गया, ठीक है। यानी कि यहाँ पर ओपन हुआ, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर यहीं पर क्लोज हुआ। हो सकता है मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ, उसके बाद ऊपर गया, उसके बाद नीचे आया, फिर उसके बाद यहीं पर क्लोज हुआ। तो इसको बोलते हैं long legged doji, ठीक है। तो जब जब ये बनता है तो क्या होता है, ये एक सपोर्ट लेवल बन जाता है, यानी कि यहाँ पर जो है ना फिर से प्राइस ना आ सके शायद, ठीक है। क्योंकि ये क्या करता है, एक रेजिस्टेंस और सपोर्ट क्रिएट करता है। ये रेजिस्टेंस है, ये यहाँ पर सपोर्ट है, ठीक है। जब आप कोई ट्रेड लेते हो तो इसको जो है अगर यहाँ पर प्राइस यहाँ पर आ गया, दूसरा कैंडल जो है यहाँ पर बन गया, ठीक है, बन रहा है, ठीक है, तो ये आप क्या करते हैं, यहाँ पर एक स्टॉप लॉस लगा दें और यहाँ पर जो ना अगर आप शॉर्टिंग करते हो तो यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पर ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। देन इसके बाद हम देखते हैं ड्रैगन फ्लाई। ड्रैगन फ्लाई मतलब क्या होता है, ये इसके तो आपने इंसेक्ट को देखा ही होगा, ये क्या करता है, उड़ता है, ठीक है, फ्लाइंग करता है। लेकिन ये दूसरा है ग्रेवस्टोन। ग्रेवस्टोन क्या होता है, ये मरने के बाद जो है समाधि के ऊपर डाला जाता है। तो इसका मतलब ड्रैगन का फ्लाई का मतलब है ये बढ़ेगा, ठीक है, ये उड़ेगा, प्राइस यहाँ से बढ़ेगा। जब ये कैंडल बनता है तो इसके बाद जो है ना प्राइस बढ़ेगा, ठीक है। इस ऐसा वाला कैंडल बना तो वो जो है प्राइस गिरेगा, ठीक है। देन इसके बाद हम देखते हैं मारूबोजू candlestick chart pattern. ये क्या होता है, एक पूरी के तरह से ऐसा होता है, इसमें जो है विक नहीं होता, ठीक है, होता है तो भी बहुत छोटा सा होता है, ठीक है। अब ऐसा जो है इतना सा छोटा सा हो तो चल जाता है, ठीक है। ये ग्रीन अगर रहेगा तो इसका मतलब है नेक्स्ट कैंडल जो बनेगा वो ऊपर ही बनेगा, ग्रीन कैंडल बनता है तो उसके बाद जो है ना प्राइस आगे बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ठीक है। अगर ग्रीन कैंडल बनता है तो उसका बाद जो नेक्स्ट कैंडल बनता है वो नीचे बनता है और वो जो है नीचे ही प्राइस जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ ऐसे वाला ग्रीन कैंडल बन गया फुल्ली जो है ऐसा मारूबोजू कैंडल बनता है तो इसके बाद प्राइस बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ये डेफिनेटली है। इसके बाद जो है रेड कैंडल बनता है तो इसके बाद मार्केट गिरेगा ही गिरेगा, ठीक है। सो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। बी सेफ, बी केयरफुल, पैसा बनाते रहो मार्केट से। Bye bye, take care.